और गैमेटोजेनेसिस में बच्चों अब तक हमने स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में पढ़ा है, Sperm फॉर्मेशन के बारे में पढ़ा है, तो आज हम Sperm के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों अगर हम एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग बात करें तो टोटल Sperm में फोर पार्ट्स में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है head, neck, middle piece and then tail. बच्चों Sperm में चारों तरफ एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। और साथ ही Sperm का जो हेड है इसके अंदर एक हैप्लॉइड न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होगा एंटीरियर पोर्शन में। ये आप एंटीरियर और ये पोस्टीरियर, ठीक है, एंटीरियर अपर पोर्शन की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर इसमें एक हैप्लॉइड न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होगा जिसको एक कैप लाइक स्ट्रक्चर से कवर किया हुआ है और इस कैप लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एक्रोसोम। ओके बच्चों, जो एक्रोसोम है इसके अंदर आप यहाँ देख सकते हो एक एंजाइम की फीलिंग होती है और जो यही एंजाइम है बच्चों एक्रोस एक्रोसोम का, जो ओवम से फर्टिलाइजेशन के टाइम पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बहुत हेल्प करता है। उसके बाद बच्चों हम आते हैं मिडल पीस में। नेक का मेन फंक्शन यही है, एक्रोसोम का जो है, सॉरी Sperm का जो हेड है और मिडल पीस है उसको अटैच करके रखा है, ये एक जॉइंट है। मिडल पीस की बच्चों अगर हम बात करें तो न्यूमरस अमाउंट में आप देख सकते हो यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है। जो Sperm जब मूव करेगा तो उसकी टेल को उस टाइम पे मूवमेंट के लिए एनर्जी चाहिए होगी, तो टेल की मोटिलिटी के लिए या Sperm की मोटिलिटी को फैसिलिटेट करने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पर एनर्जी प्रोडक्शन का काम करेगा। और मोटिलिटी का आ, मतलब है बच्चों यहाँ पर मेन मोटिलिटी टर्म का मतलब ये होता है मूवमेंट। ओके, मोटाइल, मोटाइल या मोबाइल दोनों ही वर्ड हम मूवमेंट की सेंस में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ लिखा भी हुआ है mitochondria energy source for swimming. अगर आगे बात करें बच्चों, अगर हम बात करते हैं नॉर्मल एक ह्यूमन मेल की, तो वो near about 200 to 300 million sperms एक क्वाइटस के टाइम पे, यानी कि एक फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस के टाइम पे प्रोड्यूस करता है। और नॉर्मल फर्टिलिटी जो है मतलब at least sixty percent sperm production होनी चाहिए। मतलब अगर हम बात करें कि भाई हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट को हमने मान लिया कि वो two hundred to three hundred million sperms produce हो रहे हैं, तो इन टोटल Sperms में से सिक्सटी परसेंट हेल्दी होते हैं और फोर्टी परसेंट हैं जो उनमें अच्छी मोटिलिटी या वाइग्रस मोटिलिटी नहीं होती, तो इसीलिए सिक्सटी परसेंट Sperm के चांसेस ज़्यादा हैं फर्टिलाइज करने के और फोर्टी परसेंट के कम होते हैं। ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना इस टर्म में, मेन हमने यहाँ स्ट्रक्चर पढ़ना था। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा।
आगे है बच्चों, जो स्पर्म्स हैं वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से रिलीज़ हो जाएंगे, ये कल सॉरी लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था, और उसके बाद एक्सेसरी डक्ट्स के थ्रू ट्रांसपोर्ट हो जाएंगे। जो एपिडिडिमस में सिक्रीशन है, वेस डिफरेंस में है, सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड्स, इन सभी में ये मैचुरेशन और मोटिलिटी ऑफ स्पर्म्स के लिए इंपॉर्टेंट है। जो सीमेन प्लाज्मा है बच्चों, वो स्पर्म के साथ ही, सॉरी जो सेमिनल प्लाज्मा था स्पर्म के साथ ही, अगर उसको हम टोटली एक टर्म दे तो वो होगा सीमन, यानी कि seminal plasma plus sperms total वो एक सीमेन बना देते हैं। जो फंक्शंस हैं बच्चों, सीमेन मतलब एक फ्लूइड, फ्लूइड है बच्चों ये एक तरह से, और इसमें भी ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है आपने, एक फ्लूइड है एक टाइप का। जो फंक्शंस हैं मेल सेक्स एक्सेसरी डक्ट्स के और जो ग्लैंड्स के, वो टेस्टिकुलर हार्मोन जो कि एंड्रोजन है, मेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन, इसके थ्रू बैलेंस रहते हैं। तो I hope आपको स्ट्रक्चर ऑफ Sperm के बारे में समझ आ गया होगा।